Hello everyone, good evening. शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में आप देख रहे हैं यहाँ पर Three Phase waveform लिखा हुआ है और ये पूरा कंप्लीट excel सीट में मिलेगा आपको। इस वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे हम Three Phase waveform draw कर सकते हैं excel सीट से, जो कि कैलकुलेशन बेस्ड होगा, फॉर्मूलेज होंगे। तो आप कैसे एक आ, कोई सा भी सिमुलेशन में Three Phase waveform का सिमुलेशन आप कैसे इस पे excel सीट पे कर सकते हैं। तो पहले मैं एक सिंपल फार्मूला, बेसिक फार्मूला बता देता हूँ कि कैसे Three Phase waveform draw होती है। तो जैसे हमारा थ्री फेस की बात करते हैं तो तीन फेस ले लेते हैं जिनके नाम है आर, वाई एंड बी। ये तीनों फेस हो गए। अभी इसमें देखिए X A A into sine theta, A into sine theta, A यहाँ पर मैग्नीट्यूड हो गया, sine theta sine waveform है इसलिए साइन थीटा, थीटा एक वैल्यू जो हम पुट करने वाले हैं इसमें। तो बाय फेस जो होगा A into sine theta plus one twenty, मतलब आर का 120 डिग्री फेज शिफ्ट होता है बाय। उसी प्रकार आई का प्लस या माइनस में 120 शिफ्ट होता है अदर फेसेस। तो ये सिंपल फॉर्मूलेज हैं, ये हम पुट करेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे चलते हैं। मैंने यहाँ पे ये डिग्री का रेडियन से डिग्री से रेडियन में कन्वर्जन लगाया हुआ है। तो यहाँ पर C11 जो कि ये है, C11 column C है और रो इसका 11 है, तो 1 इंटू मतलब 1 डिग्री इंटू थ्री, 3.141 ये पाई की वैल्यू होगी डिवाइडेड बाय 180। ये हमने सिंपल डिग्री टू रेडियन का हमने फॉर्मूला लगाया है, तो इसको हमने थीटा माना है, ठीक है। हम रेडियन में हम वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पर थीटा की। तो चलते हैं next, R phase, Y phase और बी फेस, ये तीनों फेस हैं। यहाँ पे जो मैग्नीट्यूड है 230, 230, 230, ये सिंगल फेस का है। आप मैग्नीट्यूड जैसे हम, मैं आपको चेंज करके बताता हूँ। सपोज हम 400 का लेते हैं एक पल्स, 400, 400। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे तीनों waveform चेंज हो गए, तीनों का मैग्नीट्यूड चेंज हुआ है, एंगल चेंज हुआ है। मैं एक सपोज एक फेस चला गया है तो ये देखिए एक फेस चला गया, जीरो सिंगल फेस का यहाँ पे देख सकते हैं ये सिंगल फेस की waveform बची हुई है। तो दो फेस जाने के बाद अब मैं वापस इसको 230 कर देता हूँ और आगे समझते हैं इसको कैसा होने वाला है। ठीक, तो देखिए यहाँ पर अगला आर फेस में फॉर्मूला are की वैल्यू कैसे लाएंगे। सिंपल मैंने यहाँ पे जो बताया तीनों फॉर्मूले ये हैं और इन्हीं की वैल्यू पुट की है। आर फेस मीन्स यहाँ पर ये देखिए आर, मैंने डॉलर एफ और डॉलर, डॉलर एफ डॉलर क्यों लगाया, ताकि ये एफ कॉलम को होल्ड कर रखे, ठीक है, एफ कॉलम को होल्ड करके रखे। और किस वैल्यू पर, आ, यहाँ पर आ, किस वैल्यू पर होल्ड करना है इसको, ये से, seven seven into sine D eleven. अभी मैं समझा देता हूँ, dollar F dollar seven, seven हो गया ये, ठीक है, ये सेवन हो गया। एफ का सेवन को होल्ड रखना है, उसको कॉलम एफ को होल्ड रखना है और रो सेवन को, ठीक है। यहाँ पर सिमिलर ये मैंने 360 डिग्री तक का लिया हुआ है। सिमिलर देखिए यहाँ पर सेवन को होल्ड रखा है और into sine D twelve. Change क्या होगा, साइन डी इलेवन, डी इलेवन में ये वैल्यू आएगी, कॉलम डी और इलेवन ये वैल्यू पुट होगी, डी ट्वेल्व ये वैल्यू पुट होगी, डी थर्टीन ये वैल्यू पुट होगी। तो यहाँ पे देखिए डी थर्टीन, तो ये हमारा कैलकुलेशन में आता जाएगा और इसी तरीके से हमने ये 360 डिग्री तक लिया हुआ है। 360 मीन्स एक पूरा साइकिल कंप्लीट किया हुआ है। यहाँ पर देखिए पूरा साइकिल कंप्लीट किया है। जब हमने ये साइकिल कंप्लीट किया है तो इस तरीके का हमारा waveform क्रिएट हो रहा है। तो ये waveform हम इससे ज़्यादा का भी कर सकते हैं, 360 से आप अगर ज़्यादा साइकिल बनाना चाहते हैं तो आगे भी हम साइकिल बना सकते हैं। बाय फेज का सिंपल बेसिक सेम फॉर्मूला रहेगा, बस इसमें प्लस माइनस हमने वन ट्वेंटी, हाँ यहाँ पर जो आपसे बात कर रहा हूँ मैं 120 डिग्री है, 120 यहाँ पर डिग्री है, 120 को हम रेडियन में बदलेंगे। 120 को अगर रेडियन में बदलते हैं तो हम यहाँ पे देखिए 120 का रेडियन ये 2.0940 ये वैल्यू आ रही है। तो यहाँ पे देखिए मैंने 2.0944 ये वैल्यू मैंने 120 का डिग्री में रेडियन में कन्वर्ट किया हुआ है, 120 डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट किया हुआ है, फिर हमने उसमें ऐड कर रखा है। अगला वीडियो जो रहेगा वो बेस्ड रहेगा एल टी स्पाइस से आप Three Phase waveform कैसे डिज़ाइन कर सकते हैं। आप एल टी स्पाइस से थ्री फेज की waveform कैसे डिज़ाइन करेंगे, कैसे आप voltage सिलेक्ट सिलेक्ट करेंगे, कैसे एंगल पुट करेंगे, ये हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। Thank you for watching video. आपको वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you.